जोहां पर बात हो रही थी आठ जून को लेकर कि कैसे शुषान सिंग राजपूर्ट क्यों छोड़कर आठ जून को रिया चकरवर्ती चली गई थी आधिरात को वापस अपने घर वहीं अब आपने हमारी सेपोर्ट के हेड्लाइन गी देखी होगी जिसमें हमने लिखा है कि रिया चकरवर्ती ने शुषान के घर पर सारे सबूत सच चानने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे दरसल रिया चकरवर्ती शुषान के घर से तो गई लेकिन शुषान के घर से सबूत भी लेकर गई रिया चकरवर्ती ने जब 8 जून को शुशान सिंग राजपूर्ट का घर छोड़ा तब उससे पहले रिया चकरवर्ती ने IT डिपार्टमेंट के एक शक्स को शुशान सिंग राजपूर्ट के घर पर बुलाया ये टोटल आठ हार्डिस थे जिसमें शुषान सिंग राजपूत से जुड़े कई सारे सबूत थे और साथ ही रिया चौकरवर्थी से जुड़े सबूत भी अब उसमें रिया चौकरवर्थी के जुड़े सबूत थे या फिर शुषान से जुड़े सबूत की शुषान के तर्चर करती थी रिया या कैसे शुषान सिंग राजपूर्ट डिप्रेशन का शिकार हुआ था इसका खुलासा भी तक नहीं हुआ यह निस्पात का दावा को शुषान सिंग राजपूर्ट की वहन एक पोस्त के जरीर रिया चकरवर्थी को ले कर किया था जिसमें उन्होंन गई और उसने दुबारा शुषान के खरना आने का और उससे मिलने का वैसल लिया जोहां पर शुषान रिया के इन बातों से परिशान हो गया और उसे डर था कि कहीं ऐसा नहों कि रिया चकरवर्थी शुषान को एक्सपोस कर दे या फिर उसकी डिप्रेशन के सचाई सब क सामने आ जाए जिसकी वज़ा से शुषान के परिवार की बेजती हो या फिर शुषान को इंसल्ट फील हो या फिर शुषान का करियर स्पोईल हो जाए इस वज़ा से वो लगातार रिया चकरवर्थी को कॉल करने की कोशिश कर रहा था लेकिन रिया चकरवर्थी नी पूर ब्लैक मेल किया और सबूतों की मदद से शुशान सिंग राजपूत को मजबूर किया कदम उठाने के लिए नेक्स ने लाइफ से रजनी के लिए पाउट